Good morning student class tenth. आपकी स्टोरी चल रही थी sermon at banaras, तो उसके आगे का देखिए यहाँ पे। Kisa Gotami become very tired and hopeless and sit down at the way side. अब जब किस्सा गौतमी को कहीं से भी ऐसा कोई मस्टर्ड सीड नहीं मिला तो वापस आई और थकी हुई सी निराशा निराशजनक होकर एक रास्ते में बैठ गई। Watching the light of the city, और शहर के प्रकाश को देखने लगी। As they flickered up and were extinguished again, वो प्रकाश क्या था, एक बार तो चमक रहा, फ्लिकर्ड टिमटिमा रहा था और दूसरी बार फिर क्या है, एक में बुझ रहा था। यानी कि ये जब वहाँ से हताश निराश होकर वापस लौटी कि जब उसको कोई ऐसा घर नहीं मिला कि जिस घर में कोई सरसों का बीज, ऐसा घर कि जहाँ के कोई किसी का कोई मरा ना हो, तो तब वो निराश होकर ऐसे बैठी और शहर के प्रकाश को देखने लगी रास्ते से। At last the darkness of the night reigned, और अंततः रात्रि का प्रकाश पूरा घेर गया। एवरीवेयर मतलब हर जगह अंधेरा हो गया। And she considered the fate of man, और फिर वो सोचने लगी मनुष्य के भाग्य पे। That their lives flicker up and extinguish again, कि मनुष्य का जीवन भी उसी प्रकाश की तरह है जो एक पल टिमटिमाता है और उसके बाद फिर बुझ जाता है। तो यानी देखो उसको अब उस प्रकाश को देखकर लगने लगा कि वास्तव में मनुष्य का जीवन क्या है, उस प्रकाश की तरह है जो कभी टिमटिमाता है और कभी बुझ जाता है। और अब उसको लगने लगा, एहसास होने लगा कि वास्तव में जीवन क्या है। And she thought to herself, अब वो अपने आप में सोचने लगी, हाउ सेल्फिश एम आई, कि मैं कितनी स्वार्थी हूँ। इन माई ग्रीफ, मतलब मैं अपने दुख में कितनी स्वार्थी हो गई थी। Death is common to all, मृत्यु तो सबके लिए एक समान है। Yet in this valley of desolation, फिर भी इस जो, अ, दुख की जो ये घाटी है, यानी कि जो पृथ्वी है, ये धरती है, there is a path that lead him to immortality, यहाँ एक रास्ता है जो उसको इमॉर्टली माने अमरतत्व की ओर ले जाता है, जिसके लिए ना जन्म ना मृत्यु एक समान हो, उसको कहते हैं अमरतत्व। Who has surrendered all selfishness, लेकिन वो कौन होता है जो अपने सारे स्वार्थों को त्याग कर देता है, वही इस अमरतत्व को प्राप्त करता है, यानी कि जीवन मरण के बंधन से दूर होता है। The Buddha said the life of mortal, Buddha ने कहा कि जीव का जो जीवन है, मॉर्टल होता है लाइफ, तो जीव का जो जीवन है इन दिस वर्ल्ड, इस संसार में, is troubled and brief and combined with pain, यानी कि जो भी जीव होता है, जो भी प्राणी होता है, उसका जो जीवन होता है वो मिश्रण है किसका, दुखों का, कष्टों का और समस्याओं का। यानी कि समस्याएँ, दुख और कष्ट किसको होंगे, जिसके अंदर प्राण होंगे, यानी कि जो जीव होगा। तो यही बुद्धा का ज्ञान है कि जब इस शरीर पर प्राण आते हैं तो तब कष्ट और पीड़ा और दुख भी आते हैं।
For there is not any means by which those that have been can avoid dying इसलिए इस धरती पर ऐसा कोई नहीं है जो जीव है और जो मरने से बच सकता है। आफ्टर रीचिंग ओल्ड एज जब बुढ़ापा आता है देयर इज़ डेथ उसके बाद मृत्यु आती है। Of such a nature are living beings यही जो है प्रकृति का या सजीव का जो है ज़िंदगी का एक वो है, क्या रूल है? नेचर का रूल है, प्रकृति का ये नियम है कि जो आएगा, वह निश्चित ही जाएगा भी। तो यही गौतम बुद्ध उसको सिखाना चाहते थे और डायरेक्टली नहीं सिखाया उन्होंने, उसको एक उदाहरण देकर सिखाया और प्रैक्टिकल सिखाया उसको किस्सा गौतमी को। और अब उसे लगने लगा कि वास्तव में बुद्धा उसको क्या समझाना चाहते हैं। As ripe fruit are early in danger of falling जैसे कि पका हुआ जो जो फल होता है, जैसी जो फल पकता है, बहुत ज़्यादा पक जाता है तो परिपक्व हो जाता है तो वो गिरने का डर रहता है उसको, वो कभी भी गिर सकता है। So mortal when born are always in danger of death तो इसी प्रकार जब कोई जीव जन्म लेता है तो वो जन्म लेते ही उसको जो है मृत्यु का खतरा पैदा हो जाता है। यानी जो जन्म लेगा, उसी की तो मृत्यु होगी, जो जन्म ही नहीं लेगा, उसकी मृत्यु कहाँ होगी? तो यहाँ पे उन्होंने उसका एक फल के साथ उदाहरण दिया। तो यही बुद्धा की स्पीच थी, यही बुद्धा का जन्म मरण का ज्ञान था। As all earthen vessel made by the potter जिस प्रकार कुम्हार जो है मिट्टी के बर्तन बनाता है। And in being broken so is the life of mortal तो जो कुम्हार जब मिट्टी के बर्तन बनाता है तो उसका अंत क्या होता है? एक न एक बार वो टूट जाते हैं। उसी प्रकार जो है इस जीव का भी जीवन है। वो भी उस घड़े के समान है कि जब तक है तब तक है, उसके बाद उसको वो जब एक न एक बार वो टूट जाता है। यानी कि जीव का जो जीवन है उसको मृत्यु ज़रूर मिलनी है, उसे कष्ट, पीड़ा और समस्या उसी को मिलेगी जिसके अंदर प्राण है। तो बोथ यंग एंड एडल्ट, चाहे वो जवान है चाहे वो वयस्क है, both those who are fool and those are wise, जो मूर्ख है, वाइस जो बुद्धिमान है, all fall into the power of death, सभी को मृत्यु की ताकत के आगे झुकना होता है, गिरना होता है। All are subject to death, और सभी जो है मृत्यु का विषय है। यानी कि कोई भी हो, चाहे वो मूर्ख हो, चाहे वो बुद्धिमान हो, चाहे वो जवान हो, चाहे वो वयस्क हो, कोई भी हो, सबको अंततः मृत्यु को प्राप्त करना है, यानी कि सब मृत्यु के विषय है। तो अतः मृत्यु क्या है सबके लिए, यहाँ पे बार बार क्या कहना चाहता है कि मृत्यु क्या है सबके लिए कॉमन है। वो छोटा नहीं देखेगी, बड़ा नहीं देखेगी, जवान नहीं देखेगी, बुढ़ा नहीं देखेगी।
Of those who overcome by death जो मृत्यु से बाहर आ जाते हैं डिपार्ट फ्रॉम लाइफ जीवन से बाहर आ जाते हैं। A father can not save his son nor kinsman their relations एक पिता अपने पुत्र को नहीं बचा सकता। Kinsman a man who is one of a person blood relation रिश्तेदार इसको कहते हैं। एक रिश्तेदार अपने रिश्तेदार को नहीं बचा सकता, यानी कि जो जाएगा वो निश्चित ही जाएगा, कोई किसी को बचा नहीं सकता। ये जीवन का सत्य है, ये इस जीव का सत्य है। ठीक है? तो यहाँ पर जो है आप आगे देखिए, mark while relative are looking on lamenting deeply are by one mortal are carried off like an ox. तो जैसे देखो कि जो है ये मार्क में ये ध्यान रखें कि जितने भी हमारे रिलेटिव्स हैं, जो मर चुके हैं, जो हमारे बिलव्ड हैं, जो जा चुके हैं धरती से, वो ऊपर से जब हमें देखते हैं, विलाप करते हुए, लैमेंटिंग होता है विलाप करते हुए, जब हम उनका विलाप करते हैं, शोक करते हैं, दुख करते हैं, तो वो हमें देखते रहते हैं वो, क्योंकि हम भी उनकी तरह हैं। जो जीव है उसको कैरिड ऑफ, उसको ले आया जाता है लाइक एन ऑक्स, एक बैल की तरह, that is led to the slaughter, जो एक रस्सी से बंधा हुआ है और एक निश्चित समय पर उसको भी इस धरती से वापस ले आया जाता है। तो ये निश्चित है। So the world is appreciated, इसलिए ये जो संसार है एप्रिशिएटेड में प्रभावित होता है, अफेक्टेड होता है विद द डेथ, मृत्यु से, एंड डिके, और जैसे डिके माने होता है नष्ट या खत्म। Therefore the wise do not grieve, इसलिए जो बुद्धिमान व्यक्ति होता है वो ग्रीव माने दुख नहीं करता, knowing the terms of the world, क्योंकि वो संसारिक चीजों को जानता है कि मतलब जो बुद्धिमान है वह विलाप नहीं करता, क्योंकि उसे पता है कि ये सत्य ये है कि मृत्यु सबके लिए एक बराबर है, मृत्यु जिसको आनी है वो आएगी और उसको कोई टाल नहीं सकता। तो और वो इस सत्य को जानता है कि जीव का जीवन ही कष्ट, पीड़ा और मृत्यु है। Not for weeping nor for grieving, क्योंकि वो ये जानता है कि रोने से, वीपिंग माने रोने से या ग्रीविंग माने दुख करने से, will anyone obtain peace of mind, ये किसी को जो है मन की शांति मिले, मतलब रोने से और दुख करने से। ऑन द कंट्री, इसके विपरीत, the pain will be greater, उसका दर्द और बढ़ेगा, and his body will suffer, और उसका जो शरीर है वो और पीड़ित होगा। यानी किससे कि अगर वो क्या करेगा, अपने किसी रिश्तेदार, किसी अपने बिलव्ड के मरने पर क्या करेगा, शोक करेगा या रोएगा, तो उसको कोई शांति नहीं मिलने वाली मानसिक, बल्कि उसका शरीर और गिरेगा, उसको पीड़ा और होगी, तो इसका कोई लाभ नहीं है।
और ऐसा करने से वो क्या करेगा? रोने से और दुख करने से he will make himself sick and pale वो अपने आप को बीमार कर देगा, कमज़ोर कर देगा। Yet the dead are not saved by his lamentation लेकिन इसके बावजूद भी उसकी मृत्यु के कारण जो है, और and yet the dead are not saved by his lamentation और उसके इस विलाप करने से, उसके इस दुख करने से, उसके इस रोने से जो मर चुका है, वो नहीं बचेगा। यानी कि रोना और दुख व्यक्त करना, वो जो है, उसका कोई सॉल्यूशन नहीं है। मतलब उससे कोई मरा हुआ व्यक्ति वापस नहीं आने वाला, रोने और दुख करने वाला व्यक्ति खुद बीमार हो जाएगा, पीला पड़ जाएगा। He who seek peace should draw out arrow of lamentations and complaint and grief और जो अपने आप को इन चीज़ों से बाहर निकाल देता है, यानी कि जो इस सत्यता को मान लेता है कि जीवन भी वही है और मृत्यु भी वही है, वो अपने आप को क्या करता है, वो इस विलाप लेमिनेशन और कंप्लेन शिकायत और दुख इन सबसे बाहर कर देता है। क्योंकि वो करते ही उसको पता है कि भाई ये जिसने आना है वो जाएगा, ये ये ज़िंदगी का सत्य है। तो मरने के बाद किसी का क्या करता है, ना तो विलाप करता है, ना शिकायत करता है, ना दुख करता है। उसे पता है कि ये जीव का जीवन है और एक दिन उसने भी ऐसा जाना है और सबने यहाँ से जाना है तो इस शोक विलाप करके कोई लाभ नहीं है। He who has drawn out of the arrow and has become compose और जो इस चीज़ से बाहर निकल जाता है, कहते हैं which obtain peace of mind वही मन की शांति पाता है। He who has overcome all sorrow will become free from sorrow and all be blessed और जो इन सब सौरों से बाहर निकलता है, वही इन सौरों से मतलब दुख से मुक्त होता है और क्या खुशियाँ या आशीर्वचन प्राप्त करता है, यानी कि ब्लेस्ड प्राप्त करता है। यानी कि यहाँ पे इस पूरे पाठ में आपने देखा कि गौतम बुद्ध चाहते तो ये ज्ञान उसको किस्सा गौतमी को बाय डायरेक्टली भी कह सकते थे, लेकिन उन्होंने डायरेक्टली नहीं कहा ये। उन्होंने उसको क्या बोला कि भाई तू ऐसे घर से बीज लेके आना जिस घर में किसी का कोई मरा ना हो। और हुआ क्या? उसको ऐसा कोई घर नहीं मिला। उससे वो उसको क्या शिक्षा मिली कि भाई ऐसा कोई हो ही नहीं सकता कि जो मरने से बच सकता है, मृत्यु तो सबके लिए एक समान होती है। तो ये है बुद्धा का प्रीच, ये है बुद्धा का उपदेश, जिसे कहते हैं आध्यात्मिक उपदेश और जो समझाने का एक तरीका। तो ये वीडियो आपके यहाँ पर समाप्त हो गई है और एक चैप्टर भी आपका पूरा हो गया है, इसके क्वेश्चन आंसर आज करने हैं और ये चैप्टर पूरा आपका कंप्लीट हो गया है। इसके बाद आपका रिवीजन होगा, ठीक है ना? रिवीजन आपका स्टार्टिंग से रिवीजन करेंगे, ठीक।